क्वेश्चन कहता है हमारे पास तीन पार्टनर हैं, ए बी एंड सी, ये पार्टनर हैं और इनका जो बिजनेस है वो है ऑटो पार्ट्स मैन्युफैक्चर करते हैं। ऑटोमोबाइल के अंदर जो आपको पार्ट्स कुछ चाहिए होते होंगे वो पार्ट्स के ये लोग क्या करते हैं, मैन्युफैक्चरिंग करते हैं। ठीक है, अब उनकी जो फॉर्म है, फर्म जो है उनकी, वो रजिस्टर्ड नहीं है। क्या नहीं है? Not registered, registered नहीं है फर्म, ध्यान रखिएगा, not registered. Now in order to increase the earnings of the firm, अब फर्म की अर्निंग्स बढ़े, फर्म का रेवेन्यू बढ़े, B decided to use low quality. अब बी ने क्या कहा कि भाई अर्निंग्स बढ़ाने हैं। अर्निंग का मतलब क्या होता है बेटा यहाँ पे? अर्निंग का यहाँ मतलब है प्रॉफिट्स। आप प्रॉफिट बढ़ाने के दो ही तरीके हैं, खर्चे कम किए जाएं या सेल प्राइस बढ़ा दिया जाए, प्रॉफिट्स बढ़ जाएंगे। तो अब ये प्रॉफिट्स बढ़ाने के लिए उसने क्या किया, उसने ना low quality raw material use करना शुरू कर दिया। ठीक है, लो क्वालिटी मटेरियल यूज किया without, without knowledge of A and C, और इसके बारे में ए और सी को कोई खबर नहीं है। ठीक है, जिसके कारण क्या हुआ, as a result many accidents, as a result many accidents were reported by the consumers.
Screen visible नहीं है।
Screen visible नहीं है, कौन बच्चा है? हम्म, दोबारा बताएं किस बच्चे ने बोला था? अच्छा श्रेया बेटा, स्क्रीन विजिबल नहीं है, ठीक है। हम्म, बेटा बाकी बच्चों के साथ भी सेम प्रॉब्लम है क्या? बाकी बच्चे बताएं।
No sir.
तो शायद कुछ कनेक्टिविटी इशू है श्रेया बेटा, आप थोड़ा सा वेट कीजिए या एक बार, अ, डिस्कनेक्ट कर कर दोबारा रिकनेक्ट हो सकते हैं आप। ठीक है, दोबारा रिकनेक्ट हो जाइए, अ, तो इशू रिजॉल्व हो जाएगा। और दूसरी क्या चीज़ है, इसकी रिकॉर्डिंग्स मैं आपको उपलब्ध करा दूंगा, ठीक है, तो प्रॉब्लम नहीं आएगी। ठीक है, Recording में स्क्रीन विजिबल होगी, अ, सारी चीज़ें क्लियर होंगी वहां पे, क्योंकि ये जो इशू आता है कनेक्टिविटी के कारण आता है।
Okay sir.
कई बार आपके जगह पर इंटरनेट की जो स्पीड है वो धीरे होती है ना, तो सारी चीज़ें मतलब हैंग टाइप हो जाता है सिस्टम, प्रॉपर डेटा पैकेट पहुंच नहीं पाते। ठीक है, ज़्यादा टेक्निकली तो बात क्या करें उस पर, ठीक है, अ, पर इतना समझते हैं। डेटा पैकेट समझते हैं आप क्या होता है? डेटा पैकेट्स शायद आपने कंप्यूटर्स में पढ़ा होगा कुछ।
है ना? पढ़ा है आप लोगों ने डेटा पैकेट्स क्या होते हैं? मैंने भी ज्यादा नहीं पढ़ा है, थोड़ा बहुत है मुझे नॉलेज, ज्यादा नहीं है, मतलब एक दो प्रतिशत मान सकते हैं, इतनी नॉलेज है बस, ठीक है। तो अब जो ये लो क्वालिटी का मटेरियल यूज कर रहे थे ना, इसके कारण क्या हुआ, कंज्यूमर्स, जिन्हें स्क्रीन नहीं दिख रही हो मेरी आवाज सुन सकते हैं ध्यान से, ईयरफोन लगा लीजिए और हॉरिजॉन्टल मोड पर अपने अपने मोबाइल को टैबलेट को रखिएगा, ठीक है। तो कंज्यूमर्स ने प्रॉब्लम्स, उनको काफी एक्सीडेंट्स होने लगे, क्वालिटी अच्छी नहीं थी, तो कुछ ना कुछ नुकसान दिया होगा प्रोडक्ट कंज्यूमर्स को, तो इसलिए उन्होंने क्या किया, उन्होंने केस फाइल कर दिया। केस फाइल किसके अगेंस्ट कर दिया, फर्म के अगेंस्ट, क्योंकि प्रोडक्ट तो फर्म की तरफ से आ रहा है, तो उन्होंने केस फाइल किया। Now now questions arises, is this wrong act of B binding on A and C? First question. A ने गलती की, ए नहीं बी ने गलती की, ए और सी को इसकी कोई नॉलेज नहीं थी, क्या बताओ अब इसके लिए क्या वो लायबल है, क्या उन पर ये बाइंडिंग होगा या नहीं होगा? आपको लगेगा नहीं होगा सर, उन बेचारों को तो पता ही नहीं था। क्यों नहीं पता था भाई, पार्टनर हैं आप,
पूरी फर्म पर होगा सर।
हम्म ठीक है, बाइंडिंग होंगे वो। कुछ जानवी ने बोला, मुझे सुनाई नहीं दिया सही से।
सर वो केस तीनों पार्टनर्स पर होगा।
हाँ बिल्कुल, तीनों पार्टनर्स पूरी फर्म पर होगा और तीनों ज्वाइंटली लायबल हैं, तीनों की लायबिलिटी है। बिल्कुल सही बताया जानवी ने। नाउ कहता है state the feature related to this. अब बताओ इस, इस जो पॉइंट है इससे रिलेटेड फीचर बताओ, यानी कौन सी फीचर यहाँ पर आ गई, ठीक है, उसके बारे में बात करो। फिर कहता है can consumers file case on non registered firm, क्या कंज्यूमर फाइल कर सकता है? तो कंसिक्वेंसेस जो थे, जो नुकसान थे अनरजिस्ट्रेशन के, वो इनको खुद को थे, थर्ड पार्टी केस कर सकती है इन पर, ठीक है। उसके बाद can A and C file case on B, तो क्या ए और सी फाइल कर सकते हैं? तो आओ देखिए एक बार थ्योरी में दोबारा वापस आइए, कंसिक्वेंसेस को पढ़ो ध्यान से, कंसिक्वेंसेस को पढ़ोगे आप ध्यान से एक बार तो देखें एक बार क्या क्या चीजें थी यहाँ पे। हाँ जी, पहली बात, पार्ट जो है partner can not file against the firm, ये तो बात हमारे पास है नहीं, फर्म के अगेंस्ट तो फाइल कर ही नहीं रहा कोई इस केस में। A partner of unregistered firm can not file case against any other, ये वाला हमारे काम का पॉइंट है कि पार्टनर चाह रहे थे दूसरे पार्टनर के अगेंस्ट, तो कर सकते हैं, नहीं कर सकते फाइल, तो ए और सी बी के अगेंस्ट केस फाइल नहीं कर सकते। दूसरा, एक unregistered firm can not file case against third party और आउटसाइडर्स।
ठीक है ना। Firm can not file case against ये। तो यहाँ पर हमारे पास यहाँ पे काम का ये था पॉइंट और ये था। भाई फर्म नहीं कर सकती थर्ड पार्टी के अगेंस्ट, थर्ड पार्टी तो कर सकती है। तो बात समझ में आई यहाँ पे ये आपको, थर्ड पार्टी नहीं कर सकती है, थर्ड पार्टी केस फाइल कर सकती है, फर्म नहीं कर सकती। ठीक है, तो इसका कुछ आंसर जो सी था कहता है कंज्यूमर फाइल कर सकता है, मैंने कहा बिल्कुल कर सकता है, करिए जी आराम से केस करिए। क्या ए और सी कर सकते हैं बी के अगेंस्ट? नो, नहीं कर सकते केस फाइल। ठीक है, अब आते हैं इसके आगे। ये इसके आंसर दिए हुए इन्होंने कि जो एक्ट है वो रोइंग, रॉन्ग एक्ट है जो बाइंडिंग होगा ए और सी पर। जो आउटसाइडर है वो केस फाइल कर सकता है, जो पार्टनर है बाकी वो एक दूसरे के अगेंस्ट केस फाइल नहीं कर पाएँगे। ठीक है, चलिए, और फीचर की बात हुई थी, फीचर म्यूचुअल एजेंसी वाला लिखा हुआ है यहाँ पर। ठीक है, म्यूचुअल एजेंसी पता है ना, एक दूसरे के एजेंट हैं, अगर किसी एक ने काम किया है तो वो बाकी लोगों पर बाइंडिंग होगा, ये म्यूचुअल एजेंसी वाला प्रिंसिपल कहता था। ठीक है, याद होना चाहिए फीचर म्यूचुअल एजेंसी का पार्टनरशिप फर्म में आपको याद नहीं है तो प्रॉब्लम है, याद रखना है। आइए अगले पे, अगले का आंसर नहीं देखते हैं, क्वेश्चन देखते हैं। आंसर पर फोकस ही मत करना कोई, ठीक है, आंसर पर फोकस नहीं करना, क्वेश्चन पर फोकस करना। ये लीजिए, क्वेश्चन क्या है देखें। क्वेश्चन कहता है तीन partners X Y Z mutually decided to set up a small factory in a rural area. ठीक है, एक बिजनेस स्टार्ट करने की प्लान किया उन्होंने रूरल एरिया में। They decided to hide the association of X with the factory to outsider. X यानी जो है आउटसाइडर्स को नहीं पता होगा इसके बारे में, यानी ये कैसा पार्टनर हो गया, बाद में बात करेंगे। ठीक है, आपको याद होगा। उसके बाद and Y will not take part in day to day activities. ठीक है, एक्स का तो क्या है, एसोसिएशन हाइड होगा। एक मिनट, कोई बच्चे का ही कॉल है।
हाँ जी, सॉरी, तो यहाँ पे एक्चुअल में ये सारा जो क्वेश्चन है किस पे बना है, टाइप्स ऑफ पार्टनर थे ना, उस पर बना है। तो जिन जिन बच्चों को टाइप्स ऑफ पार्टनर याद है उनको तो ये इजीली हो जाएगा। तो जैसे एक्स क्या है, एक्स बाहर वालों को नहीं बताना, ठीक है ना, तो मैं इसे अलग से अंडरलाइन कर देता हूँ। ये वाला जो पार्ट है, एक्स का एसोसिएशन आपने हाइड करना है आउटसाइडर्स के साथ। और जो ये वाई है, वाई क्या है, वाई जो है पार्टिसिपेट नहीं करेगा डे टू डे एक्टिविटीज में of business due to health issues. उसके बाद कहता है जो दूसरा है Z will take active part in all activities, तो जेड कैसा पार्टनर कहलाएगा। Now whenever they have problem in getting cash, credit or financial help, they use the name of their partner P. तो एक पार्टनर है पी, उसकी वो सहायता किस काम में लेते हैं कि अगर कभी उधार नहीं मिल रहा है और कोई समस्या है उसकी सहायता ले रहे हैं, ठीक है, विद हिज कंसेंट, ठीक है, यूज देयर नेम, पी का नाम यूज करते हैं। तो अब इन सबको बताना है आपने, यानी आपके पास कौन-कौन हो गए, आपके पास हो गए जी एक्स, वाई, जेड और पी, ठीक है। बताओ एक्स कैसा पार्टनर है, बाहर वालों को नहीं पता, सीक्रेट पार्टनर है, बिल्कुल सही, सीक्रेट पार्टनर, एक्स बिल्कुल सीक्रेट पार्टनर है जी, ठीक है।
सीक्रेट।
उसके बाद वाई कैसा पार्टनर है, वाई जो है वो एक्टिविटीज में पार्ट नहीं करेगा, मतलब इन्वॉल्व नहीं होगा वो, तो इसे इनएक्टिव बोल सकते हैं आप लोग, या फिर एक और नाम दे सकते हैं स्लीपिंग पार्टनर, ठीक है।
स्लीपिंग।
तो वाई का पता नहीं कौन सा आंसर है, मुझे देख लेते हैं, ये जेड का आ गया, वाई का यहाँ है शायद, स्लीपिंग या डॉर्मेंट पार्टनर। डॉर्मेंट की जगह एक वर्ड और भी लिख सकते हैं आप डॉर्मेंट के साथ में, इनएक्टिव, इनएक्टिव पार्टनर, ठीक है। जेड का आंसर आ ही गया आपके पास कि जेड तो एक्टिव पार्टनर है, वो सारा काम करता है, पार्टिसिपेट करता है। अब जो पी है वो कैसा पार्टनर है, पी की कंसेंट लेकर आप बाहर वालों से पैसा वैसा लेना होता है तो ले लेते हैं, तो ये नाम के लिए पार्ट, हाँ बिल्कुल नॉमिनल पार्टनर है, बहुत बढ़िया, ये नाम के लिए पार्टनर है, नॉमिनल पार्टनर, ठीक है।
नॉमिनल।
चलिए, तो अभी अभी दो केस स्टडीज हमने की, इस तरह की केस स्टडीज आएँगी आपके एग्जाम में, आ सकती हैं, कोई डाउट नहीं है इसमें, और कोई ऐसी बड़ी केस स्टडीज नहीं होती है, इसमें आंसर क्वेश्चन में छुपा है, आपको थोड़ा बहुत कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी हो, ठीक है ना। अगर कॉन्सेप्ट याद है, बातें याद हैं तो आंसर दे पाएँगे आप। अब आइए जी, उन्होंने एक डिफरेंस आपको दिया है, किन के बीच में डिफरेंस दिया है, पार्टनरशिप फर्म और सोल प्रोपराइटर।
देखिए जरा ये डिफरेंसेस देखिए, और कोई डिफरेंस आपको समझ नहीं आ रहा है तो मुझे बताइए, मैं हेल्प करता हूं आपकी। बताइए, वन बाय वन देखिए सारे डिफरेंसेस को और फिर डिस्कस करते हैं हम। पहला तो है गवर्न, यानी कौन सा लॉ जो है वो गवर्न करता है इनको, यानी किस लॉ के अंडर में ये काम करते हैं, गवर्निंग कैसे होती है। तो पार्टनरशिप पे आपको पता है एक्ट लगता है पार्टनरशिप एक्ट, ठीक है। और जो हमारा सोल प्रोपराइटर है उस पर कोई एक्ट नहीं बना, उसके लिए कोई लॉ नहीं है, सिंपल बिजनेस है, नॉर्मल इंडिविजुअल बिजनेस कर रहा है, कोई स्पेसिफिक एक्ट नहीं है, ठीक है ना। वो अकेला खुद का बिजनेस है, जैसे मर्जी करे, बस इलीगल एक्टिविटी ना करे वो, ठीक है। नंबर ऑफ मेंबर की बात है, अब यहाँ तो अकेला ही होता है सोल प्रोपराइटर में, या मिनिमम दो होंगे, ठीक है। अच्छा ये बात जो दे रखी है ना इन्होंने, ये पुरानी बात है, इसे हटा देना। मैक्सिमम ट्वेंटी और टेन बैंकिंग वाली बात हटा लेना। आज के समय मैक्सिमम क्या लिख लो आप, फिफ्टी, ठीक है। कंपनीज एक्ट कहता है आज के समय।
बैंकिंग।
ये हटा दो, दोनों हटा दो आप। वैसे जो ये पुराना, ये जो हुआ करता था ना, ये चीज जो दी है इन्होंने, ये ऐसा होता था, बैंकिंग बिजनेस ना थोड़ा कॉम्प्लेक्स बिजनेस होता है, पैसे से लेन देन है, तो वहां कम पार्टनर रखे जाते थे, इसलिए बैंकिंग में दस हुआ करते थे, बाकी में पहले बीस हुआ करते थे, ठीक है। चलिए इसके बाद थर्ड है फॉर्मेशन कैसे होता है। तो कहता है पार्टनरशिप तो नहीं, सोल प्रोपराइटरशिप तो कोई फॉर्मेशन की क्या है, जब मर्जी बना बनाया, जब दुकान खोली, बिजनेस स्टार्ट किया, बन गया, तो कोई एग्रीमेंट वगैरह नहीं होता किसी के बीच में। यहाँ एग्रीमेंट होता है, एग्रीमेंट होता है और पार्टनर उसे डीड कहते हैं। अब एग्रीमेंट रिटर्न में भी हो सकता है, ओरल भी हो सकता है, तो ये चीज देखने वाली है। अगर रिटर्न में है तो डीड कहलाएगा, ठीक है, अदरवाइज कैसे कहलाएगा ओरल तो, ठीक है। रिस्क, रिस्क ज्वाइंटली लेते हैं, यहाँ पर वो अकेले खुद बियर करता है।
प्रोपराइटर बियर करता है सारे रिस्क को। पैसे की बात बोलें तो यहाँ कंपेरेटिवली ज्यादा पैसा अवेलेबल होता है क्योंकि ज्यादा लोग हैं, यहाँ थोड़ा कम अवेलेबल होता है क्योंकि अकेला है। डिसीजन मेकिंग यहाँ मिलकर होती है, डिले हो जाती है, इसीलिए सबसे कंसल्ट करना पड़ता है। यहाँ क्विक होता है क्योंकि वो अकेले ही होता है, किसी से कंसल्ट नहीं करना होता उसको। ठीक है, आई बात ये समझ में? उसके बाद अगली बात आती है जी डिवीजन ऑफ प्रॉफिट की। प्रॉफिट कैसे बटेगा? जो आपस में इनकी रेशियो तय होती है ना, जिस तरह से डिसाइड हुआ है डीड के अंदर, वैसे ही प्रॉफिट को बांट लेते हैं, यानी किसका कितना हिस्सा होगा प्रॉफिट में, उस तरीके से बांट लेते हैं ये। और यहाँ पे सारा प्रॉफिट खुद का ही होता है मालिक का, सारा प्रॉफिट मालिक का है अकेले, क्योंकि वही सारे प्रॉफिट सारे लॉसेस के लिए जिम्मेदार है, उसी को मिलेगा, चाहे प्रॉफिट हो या नुकसान हो, अकेला है बिजनेस चलाने वाला। अच्छा, इसके बाद अभी हमने जॉइंट हिंदू फैमिली बिजनेस भी पढ़ा है आपके साथ, तो उसका भी कंपैरिजन दिया है इन्होंने पार्टनरशिप के साथ कि जॉइंट हिंदू फैमिली बिजनेस को आप कंपेयर करें। ठीक है, तो कंपेयर करके देखिए एक बार, सब पढ़ा हुआ है हमने, ऐसा कुछ है नहीं खास, जल्दी से दो मिनट लीजिए और पढ़ लीजिए इसको, फिर आगे चलेंगे। हाँ जी बताइए, कोई पॉइंट समझाऊं इसमें से मैं?
No sir. No sir.
ठीक है, इसके बाद अच्छा ये और दो पॉइंट बच गए थे उसमें, जो आपका ज्वाइंट हिंदू फैमिली था और क्या बोलते हैं पार्टनरशिप था, दो पॉइंट और हैं इसके। डिवीजन ऑफ प्रॉफिट की बात थी और माइनर के एडमिशन की बात थी। यहाँ जो आपका क्या बोलते हैं ज्वाइंट हिंदू फैमिली बिजनेस में वहाँ पे माइनर मेंबर बन सकता है और पार्टनरशिप में नहीं बन सकता। ठीक है, केवल बेनिफिट्स में ऐड किया जा सकता है माइनर को, पार्टनर नहीं बनाया जा सकता। ठीक है, अब अगला जो इसके बाद हम पढ़ने वाले हैं आप लोगों के साथ वो है जी कोऑपरेटिव ऑर्गेनाइजेशन।
ठीक है, working together with others for common, ठीक है। कोऑपरेटिव ऑर्गेनाइजेशंस आपने सुनी हो तो मैं आपको बताऊँ कोऑपरेटिव ऑर्गेनाइजेशंस कैसे काम करती हैं, ये क्या होती हैं। देखिए, अगर आपको थोड़ा बहुत अगर याद करें आप लोग तो कलेक्टिव फार्मिंग जिसे कहते हैं, आपने एग्जाम्पल सुने होंगे, कलेक्टिव फार्मिंग कह लो या कलेक्टिव फार्मिंग नहीं, एग्जाम्पल ले लो। आपके, आपने एक विलेज के अंदर, एक विलेज है, यहाँ पे सभी फार्मर्स ने ना, फार्मर्स ने जो अपना प्रोड्यूस है, जो उनका आउटपुट है, प्रोड्यूस है, जो उन्होंने अनाज वगैरह पैदा किया है, उस प्रोड्यूस को ना सभी कलेक्टिवली मींस ऑल फार्मर्स अपने प्रोड्यूस को इकट्ठा करते हैं और फिर इस प्रोड्यूस को मार्केट में सेल करने जाते हैं। ठीक है, सारे सारे फार्मर्स से ले लिया जाता है, सबका हिस्सा देख लिया जाता है भाई किसका कितना अनाज है, किसका कितना प्रोड्यूस है, और फिर उसे मार्केट में लेकर आया जाता है। यानी बल्क में होता है। अभी बल्क में होता है तो इससे क्या है, बल्क में जब आप प्रोड्यूस लेकर जाते हैं ना मंडी में, ठीक है, या मार्केट में, ग्रेन मार्केट में, तो वहाँ आपको सही प्राइसेस मिल पाते हैं। क्यों? क्योंकि आप बार्गेनिंग पोजीशन में हो, ठीक है, ज्यादा आपके पास सामान होता है तो उनको भी टेंशन खत्म होती है, भाई दस लोगों से डील नहीं करना पड़ेगा, एक साथ इकट्ठा आ गया। अब ये सारे फार्मर्स मिलकर ना, मिलकर एक मतलब एक ऑर्गेनाइजेशन बना लेते हैं अपने लेवल पर, जिसे क्या बोला जाता है, कोऑपरेटिव ऑर्गेनाइजेशन। इसमें फायदा क्या है, अकेले पार्ट कोई फार्मर हो सकता है इलिटरेट है, उसे इतना समझ नहीं है कैसे क्या होना चाहिए, तो सभी मिलके इनमें से कुछ लोग उसके हेड बनते हैं उस ऑर्गेनाइजेशन में, गाइड करते हैं उस चीज को लेकर वो, ठीक है, और वो गाइड करते हैं बाकी लोगों को भी, चाहे पैसे की दिक्कत हो या और भी कोई समस्या आए तो उसके लिए एक दूसरे का साथ देते हैं। आपने एक वर्ड और भी सुना होगा, कमेटी। कमेटी वर्ड सुना है किसी ने? लोग कमेटी डालते हैं, ठीक है, सुना है क्या? अगर नहीं सुना तो मैं उस पर नहीं जाऊंगा।
Yes sir.
सुना है तो कमेटी में क्या होता है, सब लोग मिलके थोड़ा थोड़ा पैसा इकट्ठा करते हैं। मानो दस लोग मिल गए और सबने मिलके हजार रुपए इकट्ठे किए, हजार हजार, तो कितना पैसा आ गया, दस हजार रुपए आ गया। अब इस दस हजार की में की किसी को जरूरत है आज, तो उन दस लोगों में से वो ले ले, ठीक है, उसने ले लिए अपने पैसे। अब ये दस बार भरे जाएंगे, मतलब दस बार ऐसे हर महीने दस महीनों तक आएंगे वो लोग, और जब भी जिसको भी जरूरत होगी, कोई व्यक्ति दो बार नहीं लेगा, कोई ले रहा है तो फिर दूसरे को देना पड़ेगा उसको उसका पैसा, ठीक है। तो उसमें थोड़ा सा कम मिलता है, दस हजार से कम, क्योंकि आपको पैसा पहले मिल गया, अभी आखिरी वाले को लास्ट में मिलेगा तो कम ब्याज वगैरह काट लीजिए इस तरीके से। तो इससे क्या हेल्प हो जाती है, अकेले उसके पास दस हजार थे नहीं आज यूज करने के लिए, फिर वो किश्तों में धीरे धीरे वापस कर देगा इस पैसे को। तो कमेटी टाइप सिस्टम बोल देते हैं इसको, ठीक है। म्यूचुअल हेल्प के कॉन्सेप्ट हैं ये सारे। कोऑपरेटिव सोसाइटीज हैं, मिल्क के लिए बनती हैं और बहुत सारी चीजों के लिए बनती हैं, ठीक है। तो कोऑपरेटिव ऑर्गेनाइजेशंस पर हम बात करेंगे। कोऑपरेटिव ऑर्गेनाइजेशंस जो है ना, ये अपने मेंबर्स के बेनिफिट के लिए काम करती हैं, ताकि इनके मेंबर्स जो हैं उनको फायदा हो पाए, ठीक है ना, उनका ये लोग डेवलपमेंट कर पाए, उनको सपोर्ट कर पाए, ठीक है, अपने मेंबर्स को। आप देखिए एक बार आपकी बुक से और गो थ्रू करते हैं इस कॉन्सेप्ट को, क्या है एक्चुअल में ये देखिए। कहता है cooperative form of business is different from business enterprise. जो बिजनेस एंटरप्राइज हुआ करती थी ना, उससे थोड़ा सा ना ये डिफरेंट है, थोड़ा सा डिफरेंट है कोऑपरेटिव फॉर्म जो आपका है बिजनेस फॉर्म से। कहता है इस फॉर्म के अंदर मेन मोटिव जो है is not earning profit. Profit कमाना मेन मोटिव नहीं है इनका, मेन ऑब्जेक्टिव नहीं है। इनका मेन मोटिव क्या होता है? म्यूचुअल हेल्प, एक दूसरे की सहायता करना, ठीक है। इनका मेन मोटिव क्या है? एक दूसरे की सहायता करने का इनका मोटिव होता है। It works with the principle of, अब इनका प्रिंसिपल, ये किस प्रिंसिपल काम पर काम करते हैं देखिए, इनका प्रिंसिपल क्या है, कहता है each for all and all for each, यानी हर व्यक्ति सभी के लिए है और सभी हर एक के लिए है, यानी मिलजुल कर एक दूसरे का साथ देना है। इस बेसिस पर, इस उद्देश्य के साथ ये लोग काम करते हैं, ठीक है, ध्यान रहेगा। अर्निंग इनका मोटिव ये नहीं, नहीं पैसा कमाना है, जैसे भी कमाए प्रॉफिट कमाना है, नहीं, इनका ऑब्जेक्टिव क्या है, मोटिव क्या है, एक दूसरे को हेल्प करना, म्यूचुअल हेल्प करना है, ठीक है। यहां तक बात क्लियर है? कोऑपरेटिव में अभी आगे समझाऊंगा, क्लियर हो जाएगा मीनिंग, ठीक है। Now cooperative society और ऑर्गेनाइजेशन, आप कोऑपरेटिव सोसाइटी बोल दीजिए, ऑर्गेनाइजेशन बोल लीजिए, एक ही बात है। इसमें भी कई बार कोऑपरेटिव सोसाइटी बोल जाता हूँ, ठीक है। Is a voluntary association, यानी कोई कंपलसरी नहीं है, जो इसका मेंबर बनना चाहता है वो बन सकता है। Voluntary association of persons who join together for mutual help, जो एक दूसरे की सहायता के लिए यहाँ आते हैं, जुड़ते हैं कि चलो आपकी भी सहायता हो जाएगी और आप लोगों के द्वारा मेरी भी हेल्प हो जाएगी, एक दूसरे को हेल्प कर पाएंगे। यहाँ मिनिमम कितने लोग चाहिए आपको? दस लोग चाहिए, ठीक है, एक कोऑपरेटिव सोसाइटी बनाने के लिए, ठीक है, ध्यान रहेगा, मार्क कर लेना इसको। मिनिमम दस लोग चाहिए आपको। ऑब्जेक्टिव वगैरह मैं मार्क करा चुका हूं, ऑब्जेक्टिव क्या है? म्यूचुअल हेल्प है। प्रॉफिट अर्न करना इनका ऑब्जेक्टिव नहीं है, इनका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है? म्यूचुअल हेल्प है।
Now registration of cooperative society, अब बात करें रजिस्ट्रेशन की। आपको याद है सोल प्रोपराइटर में रजिस्ट्रेशन की जरूरत नहीं थी, ज्वाइंट हिंदू फैमिली बिजनेस में रजिस्ट्रेशन की जरूरत नहीं थी, ठीक है। दो लॉ था उनके पास जिसके अंडर वो गवर्न होते हैं। पार्टनरशिप में रजिस्ट्रेशन की जरूरत है भी और नहीं भी, कराते हैं तो आपको फायदे हैं, नहीं कराएँगे तो नुकसान है कुछ। यहाँ जो रजिस्ट्रेशन है वो है ऑप्शनल नहीं है, कंपलसरी है। तो यहाँ जो रजिस्ट्रेशन है वो कंपलसरी है, ठीक है। यानी ये नहीं कि कराना है तो कराओ, नहीं कराना है तो मत कराओ, नहीं, यहाँ तो कराना ही पड़ेगा। And capital of cooperative organisation is contributed by members only. और जो यहाँ पैसा लगाया जाता है ना, कैपिटल पूंजी, वहाँ कौन लगाते हैं? केवल मेंबर्स ओनली, ठीक है। शेयर कैपिटल के में होता है, यानी सबका शेयर हो जाता है वहाँ पे, वो पैसा लगाते हैं, ठीक है, सभी। Cooperative organisation can raise loan from banks as well, ठीक है। ये लोन वगैरह इन ले सकते हैं बैंक से, कैपिटल तो इन्हीं की होगी, कैपिटल ये लगाएँगे, बैंक से लोन ले सकते हैं इनको जरूरत पड़े तो, ठीक है। तो कोऑपरेटिव सोसाइटीज की डेफिनेशन दी गई है कुछ, ठीक है। ये तो हमने उसकी कुछ मीनिंग पढ़ लिया, फीचर्स पढ़ लिए थोड़े बहुत, जो आगे डिटेल में भी करेंगे, ठीक है। अब बात करें कोऑपरेटिव ऑर्गेनाइजेशन या कोऑपरेटिव सोसाइटी की डेफिनेशन की। कुछ डेफिनेशंस दी गई हैं। एक डेफिनेशन तो सोसाइटीज एक्ट में दी गई है, जो कोऑपरेटिव सोसाइटीज के लिए लॉ है, कोऑपरेटिव सोसाइटीज एक्ट 2012, उसके अंदर डेफिनेशन दी गई है। कहता है this is a society which has its objective for promotion of economic interest. Economic interest का प्रमोशन करते हैं अपने मेंबर्स का, ठीक है, accordance with the principle of cooperative principle. Cooperative principle क्या था जी? Each for all, all for each. याद रखिएगा ये कोऑपरेटिव प्रिंसिपल था। हाईलाइट में इसको भी कर देता हूं, ये लीजिए, ठीक है। Now cooperative, अच्छा और डेफिनेशन भी है और छोड़ देते हैं, अगर आपको किसी को पूछना हो तो मैं समझा दूँगा। बाकी डेफिनेशंस गिवन है, जैसे एच सी कॉल्वर्ट ने दी है एक डेफिनेशन, उसके बाद इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन ने भी इसकी डेफिनेशन दी हुई है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं आपकी बुक में, आगे देखें आगे क्या है जी हमारे पास। अगला है फीचर्स ऑफ कोऑपरेटिव ऑर्गेनाइजेशन। जो एक कोऑपरेटिव ऑर्गेनाइजेशन है जिसका भी हमने मीनिंग समझा, कुछ फीचर को भी डिस्कस किया, कुछ विशेषताओं को डिस्कस किया आपके साथ। अब आते हैं इसके अलग से डेडिकेटेडली फीचर्स को रीड करते हैं, अंडरस्टैंड करते हैं। बुक का नाम आप I believe आप लोगों के पास है सभी के बाद पास, ये वीके पब्लिकेशन से है ये बुक, वीके पब्लिकेशन, और जो ऑथर है वो पूनम गांधी है, पूनम गांधी।
ठीक है, चलिए आइए तो फीचर्स देखें। सबसे पहला तो वॉलेंट्री एसोसिएशन, ये देखो हमने नाम आया था ऊपर जब हम मीनिंग वगैरह के बारे में बात कर रहे थे, बात कर रहे थे कि क्या होती है कोऑपरेटिव सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन, तो हमने देखा था वॉलेंट्री है, यानी आपकी इच्छा से आप इसका मेंबर बन सकते हैं। ठीक है, म्यूचुअल हेल्प का इनका कॉन्सेप्ट है, तो वॉलेंट्री है, कहता है वॉलेंट्री एसोसिएशन है। ठीक है, जो चाहे एनीवन कैन ज्वाइन, ठीक है, बस उनका कॉमन इंटरेस्ट हो, उस कॉमन इंटरेस्ट के लिए ज्वाइन करते हैं। जैसे एग्जांपल मैंने दिया था, इन्होंने बोला है कि any farmer can join the agricultural society, any consumer can join the consumer society, members can leave society whenever they want, just they have to give a notice. एक नोटिस देना होगा, अगर कल को ये सोसाइटी को या इस ऑर्गेनाइजेशन को छोड़ना चाहते हैं तो बस एक नोटिस दे दें कि साहब अब से हम इसका मेंबर या सदस्य नहीं रहना चाहते, और उसके बाद आप उसको छोड़ सकते हैं। ठीक है, लीगल स्टेटस, अब लीगल स्टेटस की बात करें तो लीगल स्टेटस मैंने बताया था, रिकॉग्निशन है, रजिस्ट्रेशन होता है, सेपरेट एंटिटी कहलाती है, यानी सोसाइटी अपने नाम पर ट्रांजेक्शन्स कर सकती है। ठीक है, तो सुनिए, कहता है पहली बात तो इसका रजिस्ट्रेशन जो है ना वो कंपलसरी है। ठीक है, जो सोसाइटीज एक्ट के अंदर होता है 1912 जो है, ठीक है, और उसके बाद ये एक सेपरेट लीगल एंटिटी बनती है। सेपरेट लीगल एंटिटी यानी इसका खुद का अस्तित्व है। जैसे पार्टनरशिप में क्या होता था, पार्टनरशिप फर्म के अगेंस्ट करो यानी सभी पार्टनर्स के अगेंस्ट केस किया है। यहाँ ऐसा नहीं है, यहाँ कोऑपरेटिव सोसाइटी के अगेंस्ट किया गया है यानी सोसाइटी के अगेंस्ट किया है, उसके मेंबर पे नहीं हुआ केस, वो अलग अलग है दोनों। ठीक है, इसका मतलब सुनिए यही है कि जो वो है सोसाइटी है वो सेपरेट है, अपने मेंबर से अलग है। ठीक है, वो अपने नाम पर खरीद सकती है कोई प्रॉपर्टी, ऑन नेम पर खरीद सकती है, कॉन्ट्रैक्ट में एंटर कर सकती है अपने नाम पर, खुद के नाम पर कॉन्ट्रैक्ट में भी एंटर कर सकते हैं। ठीक है, पार्टनर्स के आने जाने से, इंसॉल्वेंसी से, इनकैपेसिटी से उसके एग्जिस्टेंस पर कोई फर्क नहीं पड़ता। कोऑपरेटिव जो सोसाइटी है उसके एग्जिस्टेंस पर कोई फर्क नहीं पड़ता। सेपरेट लीगल एंटिटी है फ्रॉम इट्स मेंबर। ये इसकी लीगल स्टेटस के बारे में बताया इन्होंने। ठीक है, बताइए यहाँ तक किसी का डाउट है, क्वेरी है तो पूछ सकता है कोई बच्चा। यहाँ तक जो मैंने बताया उसमें कुछ पूछना चाहता हो कोई, बोलिए बेटा।
सर ये सेपरेट एंटिटी वाला एक बार वापस बताना।
सेपरेट एंटिटी में बताता हूँ बेटा, सुनिए, सेपरेट एंटिटी ध्यान से समझिए सारे बच्चे।
सेपरेट एंटिटी का मतलब क्या है? सेपरेट समझते हैं ना, अलग अलग, आप अलग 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 हैं, यानी जो मेंबर हैं वो अलग हैं किससे? सोसाइटी से, कोऑपरेटिव सोसाइटी से। अलग होने का मतलब क्या है? अलग होने का मतलब है, एक तो अलग अलग में इसका खुद का अपना एग्जिस्टेंस है, ऑन एग्जिस्टेंस। ऑन एग्जिस्टेंस तो है, साथ में कैसा एग्जिस्टेंस है? ऑन लीगल एग्जिस्टेंस है, यानी कानून इसको मानता है अलग से। जैसे आप सोचो, आप बताएँ, जैसे आप खुद एक इंडिविजुअल, एक इंडिविजुअल अपने नाम पर आ, कोई प्रॉपर्टी बाय कर सकता है, प्रॉपर्टी बाय कर सकता है, ऐसे ही सेल भी कर सकता है, कर सकता है ना एक इंडिविजुअल। क्यों? क्योंकि कानून मानता है कि हाँ एक इंडिविजुअल है, इसका अस्तित्व है। एग्जिस्टेंस का मतलब क्या है? इसका अस्तित्व है। ऐसे ही सोसाइटी को भी मान के चलता है, एक पर्सन मानता है, नॉन आर्टिफिशियल पर्सन मानता है दो, बट एक पर्सन है। कोऑपरेटिव सोसाइटी अपने नाम पर प्रॉपर्टी खरीद सकती है, अपने नाम पर लोगों के साथ एग्रीमेंट कर सकती है, थ्रू इट्स चेयरपर्सन या जो उसके जो हेड हों उनके थ्रू ये अपने नाम पर खरीद सकते हैं चीजें। और क्योंकि अब अपने नाम पर खरीद रहे हैं चीजें, तो पार्टनर्स जो मेंबर्स हैं, कोई आ रहा है जा रहा है, किसी की डेथ हो रही है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा। सोसाइटी वहीं की वहीं एग्जिस्टेंस में है, पार्टनर्स गए तो नहीं, सॉरी मेंबर्स गए तो नए मेंबर आ जाएँगे, पुराने गए। ठीक है, ये बात समझिए, समझ में आया आपको? सेपरेट एग्जिस्टेंस का मतलब क्या है, सेपरेट लीगल एंटिटी का मतलब क्या है, और चर्चा करेंगे इस पर हम आगे। हाँ बोलिए बेटा।
अगर अगर इस कम्युनिटी सोसाइटी कोऑपरेटिव सोसाइटी पे केस चले तो वो कौन रिस्पॉन्सिबल होगा?
उसके लिए रिस्पॉन्सिबल कोऑपरेटिव सोसाइटी खुद होती है। कोऑपरेटिव सोसाइटी पे पेनल्टी लगती है और वो पे करनी होती है उसको। पे कौन करेगा? जो सोसाइटी के फंड है उसमें से पेमेंट हो जाएगी। ये हो सकता है उसके लिए रिस्पॉन्सिबल होगा भाई सोसाइटी का ये फैसला किसने लिया, उसके जो कमेटी के मेंबर होते हैं ना उसमें से कुछ बोर्ड मेंबर होते हैं, मेन मेंबर जो फैसला लेते हैं, ठीक है, मैक्सिमम उन पर बात आ सकती है, सभी पर नहीं कि सभी रिस्पॉन्सिबल होंगे उसके लिए, ठीक है।
Okay sir.
जो लोग उसे चला रहे हैं, रन कर रहे हैं ना, वो रिस्पॉन्सिबल हो सकते हैं बस। ऐसे नहीं कि हर मेंबर को आप बोलेंगे नहीं ऐसा करो, ठीक है। और दूसरी बात यह है, जैसे कोऑपरेटिव सोसाइटी ने अपने नाम पे एक लैंड खरीद लिया, तो कल को मेंबर ये नहीं कर सकते लैंड हमें दे दो, कोऑपरेटिव सोसाइटी यानी हम ही है, ऐसा नहीं है। वो लैंड कोऑपरेटिव सोसाइटी का है, उसी के पास रहेगा, ठीक है। बाकी इस पर इस जो legal and separate legal entity वाला जो कॉन्सेप्ट है, ये आप लोगों के लिए नया है अभी। जैसे मैं बात करूँ अनलिमिटेड लायबिलिटी आप लोगों के लिए नया टर्म था जब हमने पढ़ना शुरू किया था। अनलिमिटेड लायबिलिटी ऐसे ही एक नई टर्म है, धीरे धीरे आप इसे समझेंगे और इसके बारे में काफी चर्चा करेंगे आगे चल के भी, तो हम और इसे अच्छे से समझेंगे, ठीक है। और एग्जाम्पल्स आएँगे आपके सामने तो क्लियर पिक्चर आएगी और, ठीक है। अब अगला अगला जो फीचर है वो क्या है जी? अगला फीचर है लिमिटेड लायबिलिटी। बताओ लिमिटेड लायबिलिटी समझ में आती है ना अब आपको? अनलिमिटेड नहीं है, यानी जो बिजनेस में लगाया है वही डूबेगा अधिकतम, घर से कुछ नहीं लेकर आना। कल को नुकसान हो जाता है सोसाइटी को, तो सोसाइटी ये नहीं बोलेगी भैया अपने घर से सब कुछ बेच बाच के ले आओ, नुकसान की भरपाई करनी है, नहीं। आपकी लायबिलिटी है जो है वो एक लिमिट है, उसकी एक सीमा है, उससे ज्यादा नहीं मांगेंगे आपसे वो, ठीक है। लिमिटेड लायबिलिटी समझ में आता है? बोलिए, चल सकता हूं नेक्स्ट पर मैं?
Yes sir.
ठीक है। अब बात आती है कंट्रोल की। जैसे अभी आप पूछ रहे थे ना कौन लायबल होगा, कैसे कंट्रोल, यानी सोसाइटी चलती कैसे है, कंट्रोलिंग कैसे होती है इसकी। तो सुनिए, जो सोसाइटी है, the society has power to take decisions, ठीक है। सोसाइटी में जो पावर टू टेक डिसीजन है, यानी निर्णय कौन लेगा, it lies in the hand of an elected managing committee. एक कमेटी बनाई जाती है, कुछ सदस्य होते हैं मेंबर्स में से, वोटिंग होती है कि भाई चेयरपर्सन कौन होगा, कैशियर कौन होगा, ठीक है, ट्रेजरी जिसे बोल देते हैं, कोषाध्यक्ष, ठीक है ना, ये कौन कौन लोग होंगे। तो मेंबर्स में से ही चुनाव होता है, और जो लोग लगता है कि हाँ ये काबिल हैं, सक्षम है, ये चीज संभाल सकते हैं, उनको मेंबर्स, उन्हें मैनेजिंग कमेटी का पार्ट बना दिया जाता है। कल को गलती होती है तो मैनेजमेंट मैनेजिंग कमेटी में से हटाया जा सकता है वोटिंग करके दोबारा से, ठीक है।
सो, और ये वोटिंग की जाती है इसके लिए। तो कंट्रोलिंग समझ में आया कौन करता है? मैनेजिंग कमेटी करती है। मैनेजिंग कमेटी को अपॉइंट कैसे अपॉइंटमेंट कैसे होता है? मेंबर्स करते हैं वोटिंग के थ्रू। और ये क्या लोग करते हैं? ये डिसीजंस लेते हैं। ठीक है, कोई भी फैसला लेना होता है, क्योंकि कोऑपरेटिव सोसाइटी खुद तो बोलेगी नहीं कि मैं अपने नाम पर बिल्डिंग खरीदने जाती हूँ, क्योंकि उसका तो लीगल एग्जिस्टेंस तो है बट वो आर्टिफिशियल है, वास्तविक नहीं है, रियलिटी में है नहीं वो, इसलिए। अगला जो फीचर है कोऑपरेटिव सोसाइटी का जो आपका, वह सर्विस मोटिव। इनका जो मोटिव है वो क्या है? सर्विस है, प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन नहीं है, एक दूसरे की सहायता करना है। ठीक है, मोटिव इज, समझ में आया, नॉट टू अर्न प्रॉफिट। ठीक है, ऑब्जेक्टिव क्या है इनका, मोटिव क्या है कि अपने मेंबर्स को सर्व करना है, उनके भलाई के लिए काम करना है, उनके इंटरेस्ट के लिए काम करना है, उनका फायदा हो पाए इसके लिए। ठीक है, और यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट बात है, वोटिंग राइट कैसे होते हैं। यहाँ पे पैसे से नहीं देखा जाता कि कौन व्यक्ति किस व्यक्ति के पास कितने वोट होंगे, इस तो ज्यादा जिसने ज्यादा पैसे लगाए हैं उसके ज्यादा वोट हो जाएँगे, तो ऐसा नहीं होता। यहाँ यहाँ वन पर्सन वन वोट होता है। डेमोक्रेसी जो होती है ना, डेमोक्रेसी, ठीक है, आपके अंबानी, रिलायंस के अंबानी जी का भी एक वोट उतना ही कीमती है जितना आपका एक वोट कीमती है, बराबर है, पैरिटी है। तो वन पर्सन वन वोट का सिस्टम होता है। ठीक है, इक्वल वोटिंग राइट यानी वन मैन वन वोट। ठीक है, डेमोक्रेसी वाले प्रिंसिपल पर फॉलो करते हैं हम लोग। ठीक है, आपने कितनी कैपिटल लगाई है इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। क्या ये बात क्लियर है आप लोगों को? बताइए जी।
Yes sir.
ठीक है, सारे बच्चे गायब हो गए, तीन बच्चे बचे हैं, जानवी है, मुस्कान है और नेहा है। क्या कर लें बच्चों का, कहाँ चले जाते हैं पूछो मत। ऑनलाइन में यही दिक्कत है, बच्चे गायब हो जाते हैं, घर वालों को पता भी नहीं लगता बच्चा कहाँ है। वो फोन लेके बैठा होगा सामने, घर वालों को लग रहा होगा क्लास देख रहा है, अब वहाँ पे क्या कर रहा है क्या नहीं कर रहा भगवान जानता है। आप लोग सॉल्यूशन बताइए क्या करें इनका, है किसी के पास कोई सॉल्यूशन? इनको बाँध के बिठा दे, बिठा दिया जाए, पर बाँध के तो बिठा ही रखा होता है घर वालों ने भी, ठीक है ना, बाँध कर तो घर वालों ने बिठाया होता है, पर ये आते ही नहीं है बदमाश।
और श्रेया तो रहती है, श्रेया भी कहाँ है पता नहीं, शायद कुछ नेटवर्क इशू हो सकता है, ये मान लेंगे फिलहाल तो हम, है ना, यही मान सकते हैं फिलहाल के लिए। आइए अब आते हैं मेरिट्स पर। मेरिट्स क्या क्या हैं, क्या फायदे हैं कोऑपरेटिव सोसाइटी के, पढ़िए जरा एक बार आप लोग, देखिए कौन कौन सा मेरिट आपको खुद से समझ में आता है, और जो नहीं आता वो मुझे बताओ, मैं समझाऊँगा। पढ़िए सारे बच्चे। की स्क्रीन पर पाँच मेरिट हैं। First, equality in voting status, ये मेरिट है और ये अब ये समझ में आना चाहिए मेरे बगैर समझाएँ, मैंने बताया है इसके बारे में। लिमिटेड लायबिलिटी भी मेरिट ही है, लायबिलिटी अनलिमिटेड नहीं है तो फायदा ही है ना। और स्टेबल एग्जिस्टेंस, स्टेबल क्यों है? मेंबर्स के आने जाने से कोई फर्क नहीं पड़ रहा, ऑर्गेनाइजेशन जो है वो एग्जिस्टेंस में रहेगी। मेंबर मर गए, इंसॉल्वेंट हो गए, डेथ हो गई, इससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा।
सर ये support of government.
Economical support from government, cooperative societies को ना गवर्नमेंट भी सपोर्ट करती है, क्योंकि एक ये जो छोटे लेवल पर काम करते हैं लोग, फार्मर्स हो गए या इस तरह की ना, तो गवर्नमेंट भी इनको सहायता देती है, ठीक है, इनकी हेल्प करती है, चाहे फाइनेंशियल करे, टैक्सेस वगैरह में छूट दे दे, इस तरह की सहायता करती है कोऑपरेटिव सोसाइटी की गवर्नमेंट, इसलिए सपोर्ट हो गया गवर्नमेंट की तरफ से इनको।
सर
पूछिए बेटा जानवी।
सर
हाँ बोलिए।
इसमें कोऑपरेटिव कोऑपरेटिव की डेफिनेशन दे रखी है कि इनके मेंबर्स का कुछ प्रॉफिट हो जाए हेल्प करने के लिए।
हाँ, मेंबर्स की हेल्प के लिए।
तो अमूल को कैसे हम कोऑपरेटिव कह सकते हैं?
हाँ, अमूल भी कोऑपरेटिव है। अमूल में क्या होता है, हम्म, अमूल जो है ये इसके जो मेंबर्स हैं गुजरात में है, जैसे अमूल है ना आपके, तो वहाँ जितने भी, जैसे यहाँ आपका गुजरात में अमूल है और यहाँ पर सरस है अपने राजस्थान में ना, सरस डेयरी आपने देखा होगा मार्केट वगैरह में भी, ठीक है, आ, उनके शॉप्स होते हैं, दूध वगैरह की पैकिंग आती है। तो ये लोग क्या करते हैं, जो छोटे-छोटे फार्मर्स हैं, जो मिल्क प्रोड्यूसर्स हैं, वो बेचारे अपना दूध वगैरह कहाँ बेचने जाएँ, ठीक है, सही दामों पे कौन लेगा। तो अमूल क्या करता है, इन सबसे टाई अप करता है, छोटे-छोटे लेवल पर, ग्राउंड लेवल पर, विलेज लेवल पर, डिस्ट्रिक्ट लेवल पर छोटी-छोटी ऑर्गेनाइजेशंस बना दी जाती हैं, ब्रांचेस बना दी जाती हैं। तो विलेज का सारा दूध एक जगह इकट्ठा हुआ, कौन करवा रहा है? अमूल करवा रहा है इस सारे काम को। क्यों? अब जो अमूल के मेंबर कौन है? ये फार्मर्स, ये जो मिल्क प्रोड्यूसर्स हैं सब, ठीक है। तो उसका दूध वो उनसे खरीदता है और जो प्रॉफिट होता है इन्हीं को बांट देता है बाद में। वो खर्चा हो जाता है, उनका जो कॉस्ट होता है इनको रिकवर हो जाती है, प्रॉफिट ही इनका दूध बिक गया मार्केट में, इनको पैसे मिल गए। तो एक कोऑपरेटिव सोसाइटी की तरह काम करता है वो।
आया समझ में कुछ?
Yes sir.
हम्म ऐसे होता है इसमें। ठीक है, आपको लगता होगा अमूल आइसक्रीम भी बना रहा है, ये कोई कर रहा है, वो कर रहा है, वहाँ से प्रॉफिट कमाता तो है, पर वो प्रॉफिट कमा के देता किसको है? अपने मेंबर्स को ही देता है, बाहर किसी को नहीं देता। ये है। अब जैसे ये वाला पार्ट है ना, इकोनॉमिकल फंक्शनिंग, अगर अमूल का एग्जांपल लो इस पार्ट में आप, तो देखो अगर आप अकेले एक छोटा सा व्यक्ति कुछ गाय भैंस वगैरह लेकर कुछ दूध का व्यापार शुरू करता, तो क्या वो इतने बड़े लेवल पर ऑल ओवर इंडिया, ठीक है, क्या मिल्क की सप्लाई दे पाता, क्या ये जो प्रोड्यूस दे पाता? नहीं, बहुत ज्यादा खर्चा आता है इसमें। तो अकेले उसके पास इतना पैसा नहीं था, तो सब लोगों ने थोड़ा थोड़ा पैसा लगाया, मेंबर बने, कुछ प्रॉफिट भी आता गया, उसी प्रॉफिट को यूज करके बढ़ाया गया उस व्यापार को, ठीक है। तो धीरे धीरे करके इन्होंने बिजनेस को बढ़ाया, इस तरीके से काम हुआ। तो इकोनॉमिकल यानी आ, कम खर्चे में ज्यादा फायदा, ठीक है। जैसे बल्क प्रोड्यूस प्रोडक्शन होता है ना, आप मानो जैसे मैं आपको बोलूं बेटा, हम्म, क्या हम्म, क्या बोला जाए बल्क में आप लोगों को नॉर्मल लैंग्वेज में, इकोनॉमीज ऑफ स्केल आपने अभी पढ़ लिया क्या इकोनॉमिक्स में?
No sir.
नहीं पढ़ा। जैसे मैं बोलूं, मैंने मैंने आपकी एक क्लास लेनी है, सुनो एग्जाम्पल, मैंने एक क्लास लेने के लिए आपके मैंने एक अपना सेटअप खरीद लिया। जैसे मैं बोलूं ये जो पेन हम यूज करते हैं ना, ये पेन, एक मिनट, ये जो पेन है ये मुझे लगभग टेन थाउजेंड रुपीज का पड़ा था। इसकी कॉस्ट क्या थी? टेन थाउजेंड रुपीज की इसकी कॉस्ट थी। अब ये जो पेन था हमारे पास, मैं कहता कि भाई इस पेन से मैं एक ही क्लास लूँगा बस आज की, ठीक है, एक ही काम किया तो उसके बाद ये वेस्ट हो गया। अगर मैं इससे अनलिमिटेड क्लासेस ले रहा हूं तो मेरी कॉस्ट अपोर्शन हो गई ना। जैसे हमने मशीनरी का एग्जांपल लिया था आपसे कि हमने जो मशीन लगाई है उसमें मैं चाहे जो दूध आ रहा है उसमें पैकिंग में एक विलेज के लिए पैकिंग करता तो भी मशीन मेरी लग रही थी, ठीक है। फिर मैंने कहा नहीं एक विलेज से नहीं पूरे स्टेट का मिल्क हम कलेक्ट करें, ठीक है। तो मेरी जो मशीन की कॉस्ट आनी थी वो उतनी आनी, ज्यादा बढ़, बढ़ेगी नहीं कंपैरेटिवली, बट मैं उसका बल्क में यूज कर सकता हूँ, ज्यादा बेनिफिट मिले मुझेगा। इकोनॉमीज ऑफ स्केल कहते हैं उसको हम, इकोनॉमिक फंक्शनिंग कहते हैं इसको हम, ठीक है। जैसे बस का एग्जांपल ले सकते हैं आप, आप गाड़ी में बस अपनी इंडिविजुअल कार में बैठ के जा सकते हैं, ठीक है। सभी लोग अपनी कार में बैठ के जाएँ, सत्तर लोग, ठीक है, और वहीं वो सत्तर लोग बस में बैठकर चले जाएँ, तो इकोनॉमीज ऑफ स्केल है, पहुँचना वहीं है। अलग अलग में ज्यादा खर्चा लग रहा था, यहाँ कंबाइंड एक हमने कलेक्टिव एफर्ट लगाया, तो इकोनॉमीज ऑफ स्केल आ जाता है या इकोनॉमिक फंक्शनिंग आ जाता है, ये बात है।
और बताइए, और कुछ पूछना है यहाँ तक आप लोगों ने तो? चलो आगे लेके चलता हूं यहाँ से मैं। Easy to form an open membership, जो भी चाहता है इसका मेंबर बन सकता है। इनका उद्देश्य है उस कॉमन इंटरेस्ट के लिए कोई इनका मेंबर बनना चाहता है तो बिल्कुल बन सकता है, और बनाना बड़ा आसान है, ठीक है। अप्लाई करो, दस लोग जुड़ो, दस लोग जुड़कर रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई कर दिया, आपको कोऑपरेटिव सोसाइटी में रजिस्ट्रेशन मिल जाएगा और अपना अपना काम शुरू कर दो, ठीक है। बताइए जी, डीमेरिट्स पर आ जाएं।
सर ये एक वर्ड है इसमें कोऑपरेटिव में, एस यू ई,
कौन से फीचर में है?
लीगल स्टेटस में,
लीगल स्टेटस, हाँ जी, लीगल स्टेटस में कौन सा वर्ड बताया बेटा?
एस यू ई।
स्यू, यानी केस फाइल करना। सूट पढ़ा था ना हमने, एस यू आई टी, ये भी केस फाइल करना था, किसी को स्यू कर देना, आई स्यू इन कोर्ट, ठीक है, केस फाइल करना।
Okay sir.
मेरे यहाँ वर्ड नहीं दिख रहा है मुझे, वो पता नहीं।
सर वो मैंने नोट्स लिखे थे ना दूसरी बुक से।
अच्छा उसमें है आपके पास, हाँ बिल्कुल है। हाँ तो आप जो ये जो सोसाइटी है ना, लीगल स्टेटस है इसका अपना खुद इसे लॉ इसको रिकॉग्निशन देता है, तो ये कोऑपरेटिव सोसाइटी किसी के अगेंस्ट केस फाइल कर सकती है, ठीक है, इसलिए ऐसा है ये, ठीक है। चलिए, हर्षित के यहाँ पे नेटवर्क प्रॉब्लम है, ठीक है, चलिए डीमेरिट्स पर आ जाइए। डीमेरिट्स पर आते हैं हम लोग।
लिमिटेड कैपिटल, देखो मेंबर्स जो है ना वो छोटे छोटे लोग होते हैं बेचारे, ठीक है ना, एक दूसरे की सहायता के लिए, ठीक है। तो अब वो जो एक दूसरे की सहायता के लिए आए हैं ना, तो यहाँ इनको क्या प्रॉब्लम आती है कि इनके पास इतना फंड नहीं होता, तो लिमिटेड है, तो फंड बढ़ाने के लिए इनको क्या करना पड़ेगा, और ज्यादा मेंबर बनाने पड़ेंगे। अमूल के जैसे मेंबर ऑल ओवर द गुजरात हैं, शायद बाहर भी मुझे आइडिया नहीं ज्यादा बाहर का तो, पर गुजरात में इसके मेंबर हैं, ठीक है। कोई ऐसा विले, एक विलेज नहीं है, डिस्ट्रिक्ट नहीं है गुजरात का, पूरा ऑल ओवर कंप्लीट गुजरात में मेंबर है। तो फंड्स कलेक्शन में ज्यादा, फिर उनके पास लोन की फैसिलिटी होती है। दूसरा, अगर खुद के फंड कम पड़ते हैं तो फिर लोन ले सकते हैं, ठीक है। इनएफिशिएंट मैनेजमेंट का मतलब क्या है? इनएफिशिएंट मैनेजमेंट क्या, एक काम करते हैं अभी रोकते हैं इसको, ठीक है।